तमस्कार बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है कॉफी बेहत पॉपलर ड्रिंक है इसे अपनी लाजवाब खुश्बू और दमदार ताजगी के लिए जाना जाता है अपनी इनी खूबियों की वजह से कॉफी ने घर घर में जगे बनाई है सिर्फ पीने में ही नहीं बलकि आज कल फेस मास के रूप में भी कॉफी का इस्तमाल खूब किया जाता है ये सही है कि चेहरे पर कॉफी पाउडर का इस्तमाल करने से आपकी खूबसूर्ती और जाधा बढ़ जाती है मगर कॉफी मास का सभी स्किन टाइप के लोगों के लिए अच्छा नहीं माना जा सकता जी हां वैसे तो कॉफी पैक अधिकतर लोगों को बेनिफिट देता ही है लेकिन जैसे कि हम सभी को मालूम है कि हम सभी की स्किन टाइप अलग-अलग तरह की होती है इसलिए ये जरूरी नहीं है कि कॉफी का जो कमाल आपकी सहली की चहरे पर दिखा वो आपकी चहरे पर भी दिखेगा कॉफी फेस मास के कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं तो चलिए बताते हैं आपको कि चेहरे पर कॉफी लगाना किसके लिए नुकसान दायक हो सकता है। एकने वाली स्किन पर अगर आपके फेस पर बहुत ज़्यादा पिंपल या फिर मुहासे हैं तब आपको कॉफी मास का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। क्योंकि ऐसा करने से आपके पिंपल्स और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इसलिए आपको इसका इस्तिमाल करने से बचना चाहिए। सेंसिटिव स्किन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो कॉफी पैक को फेस पर लगाने के बाद आपकी स्किन रेड या उसमें खुजली हो सकती है। इसलिए आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वहीं अगर आप कॉफी स्किन को एक्सपोलियेट करती हैं ऐसे में इसके साथ नीभू, नमक या बेकिंग सोडा मिला कर लगाते हैं तो ये आपकी स्किन को नुकसान पहुचा सकता है। इसलिए कॉफी फेस पैक लगाने से पहले इन चीजों का ध्यान रखें। फिलाल अमारी इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूले।